चानल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबायो वीडियों की लीटिस्ट अपडेट के लिए बेल आइकॉन को दबायो धन्यवाद कि मैली वीडियो के माध्यम से दोस्तो आपको यहाः पर कट् सेक्शन हमने लिए हैं नहीं को आप by Begin दोस्तों आपको condition दिए है अर्था direction आपको दिए है fill in the blank अर्था आपको क्या करना है जो आपके खाली स्थान है दोस्तों उनको भरना है आपको देखें दोस्तों यह हमारे प्रिपोजिशन के आधार पर हैं तो आप धिशान दे कर इनको देखेंगे दोस्तों के रूलों को देखेंगे अलगलग प्री पूजिशन के लिए अलगलग यहांपर रूल है दीश्व फई धैस टूउक इक्वाइस टेन डोस्तो जब भी आपका यहां पर डिवीजन वाला अता है और multiplication वाला आता है तो आपका हमेशा दोस्तों 2 लगता है और आप यहाँ पर देख रहे हैं यह आपका multiplication वाला है क्योंकि आप जब 5 गुणा 2 करेंगे तब आपको 10 मिलता है तो दोस्तों आपका यहाँ पर option number C वाला सही हो जाएगा तो यह आपका यहाँ पर rule लगता है अब देखे अगला वाला आपका क्या है this table is 4 feet और यहाँ पर dash किया है 2.5 feet अब दोस्तों देखे जब भी dimension की बाद होती है dimension मतलब दोस्तों लंबाई चोड़ाई की बाद होती है तो यह दोस्तों यहाँ पर एक dimension की बाद हो रही है तो दोस्तों buy आएगा यहाँ पर dimension के लिए यह भी आपको याद रखना है अब देखे अगला यहाँ पर question क्या है अगला question आपका यहाँ पर देखता है I bought this camera for rupees 9500 दोस्तों देखे जब भी आपका price की बाद आती है हमेशा आप ध्यान देंगे वहाँ पर दोस्तों आपका for ही लगता है यहाँ पर आपका for लगाए तो आपका यहाँ पर ठीक है option number यहाँ आपका for आ जागा लेकिन दोस्तों देखे जब आपका rate की बात होती है rate की बात होगी तो वहाँ पर दोस्तों आपका add लगेगा यहाँ पर सुब्ला confused होता है जब फौर आएगा फौर की ओल दोस्तों rate यहाँ पर price के लिए आता है देखे आप हमें दिये कहें कि mangoes 20 rupees per kg हम यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर rate की बात कर रहे हैं अर्थाथ हम बोलते हैं कि जो आम हैं इतने रुपे पर किलो है तो यह दोस्तों rate है और हम बोले कि कैमरा इतने रुपे का लिया तो दोस्तों यह आपका क्या है price है तो यह आपको यहाँ पर different पता होना चाहिए और add और for काइन में अंतर होता है अब दीखे अगले question को देखते हूं अगला question देखे दोस्तों यहाँ पर डैस यहाँ है first I did not recognize her दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर बोला जा रहा है दोस्तों यहाँ पर add first आएगा क्योंकि at first I did not recognize her जब दोस्तों दीखे अचानक के लिए आता है जब यहाँ पर हम बात करते हैं certain expression की तो वहाँ पर दोस्तों आपका यहाँ पर आता है आपका add first at home या फिर add all cost या फिर add once तो यह आपको यहाँ पर ध्यान देना है तो जो अचानक आपका जो expression होता है वहाँ के लिए क्या आत जिस expensive car is my rage दोस्तों दीखे मेरे यहाँ यह महेंगे कार मेरी पहुंच के बाहर है तो दोस्तों पर आपका क्या आएगा बियोर्ण यहाँ पर आपका आएगा दोस्तों जब भी यहाँ पर approach की बात कहिए जाती है दोस्तों approach के लिए आपका यहाँ पर beyond इस्तेमाल होता है तो this expensive car is beyond my range तो दोस्तों beyond आपका option number यहाँ आपका आजाएगा दोस्तों आपका अगला यहाँ यहाँ पर देखे मस्ट भी फॉरी टू डग्रीज सेंटिग्रेट दोस्तों इâपका आएगा जब भी आपका टैंपरेचर आता है तो एमपर दोस्तों दोस्तों ध्वाला आएगा और तो इतना होना ही चाहिए यहां पर बोला जा रहा है अधिक होना चाहिए तो यह दोस्तों आपका आपका इस्तिमाल होगा अब देखिए अगरा question आपका यापर क्या है she is sitting यहाँ पर dash किया है the bus दोस्तों देखे बहुत ही अच्छा यहाँ पर rule लगेगा आपका she is sitting the bus यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर confused होता है on आएगा या फिर in आएगा दोस्तों देखे जब हम travel की बात करते हैं जो हमारी यात्रा होती है यात्रा की बात करते हैं तो शुवात में जब हम बैठते हैं वहाँ पर दोस्तों आपका आता है इन तो दोस्तों वहाँ पर आपका इन आता है शुवादमा आपने यहाँ पर ट्रेवल अगर शुव किया वहाँ पर आपका इन आएगा और जब दोस्तों मोमेंट की बात कहीं जारी अर्था था आप कहीं बीच में हो यात्रा के यात्रा के दौरान बीच में हो तो वहाँ पर दोस्तों आपका on आता है तो यहाँ पर क्या जाएगा she is sitting in the bus वह bus में बैट रही है तो दोस्तों यहाँ पर आपका in आ जाएगा और देखिए अगला आपका क्या है she is the bus to chandigad दोस्तों देखिए यहाँ पर she is अब यहाँ पर क्या आएगा on होगा क्योंकि bus में है और यात्रा के दौरान है तो दोस्तों यह आपका यहाँ पर on आएगा यहाँ पर यात्रा के दौरान क्योंकि chandigad में है वो यात्रा में तो यह आपका यहाँ आपर on आया आपको transform करना है जो आपको direction दिया उसकी according देखें पहला आपको यापर sentence क्या दिया है no other language is as systematic as Sanskrit अर्थाथ यहाँ पर देखें दोस्तों यह question आपका यहाँ पर क्या है तो दोस्तों हम यहाँ पर बोल देंगे Sanskrit is most systematic language कीवाल हमारा इतना ही आएगा हमारे यहाँ पर आएगा यह हमारे यहाँ पर बंजाग दोस्तों आपको हमेशा यहाँ देहान देना है इनको आप भटा देंगे जो भी आपके यहाँ पर इस्तिमाल हुए है पर आप most यहाँ पर लगा देंगे यह आपका यहाँ पर सुपर लेटियो में convert कर देगा तो दोस्ते यह हमारी यहां पर सुपर लेड़े में कर्माट होगी अगला आप देखिए Water is no less necessary of life than air अब दोस्ते देखिए यह आपका comparative वारा है यहां पर आपका पानी की तुलना वायूशे की गई है और कहा गया है कि जो हमारा पानी है वो वायूशे कम आउशेक नहीं है अर्थात आपको positive बलाना पड़ेगा तो आप बोलेंगे कि जितना आउशेक पानी है उतना ही आउशेक हवा भी है तो दोस्ता आप यहां पर no less और than को हटा देंगे क्योंकि यह than और no less यहां पर आपका comparative के लिए आता है तो आप इनकी जगह पे दोस्तो एज लगा देंगे क्यों देखे वाटर इस एज नेसेशरी for life as air अर्थात वाटर जो है हवा की तरहा ही लाइज के लिए आउशेक है तो इतना आपका बन गया तो यह तोलना के लिए आपका एज यहां पर positive मा आ जाता है आपका देन हड़ जाएगा दोस्तों यहां पर popular जो आपका आता यह भी आपका यहां पर क्या है यह रहेगा यहां पर और more आपका हड़ जाएगा तो क्या बन जाएगा आपका दीखे मारुती इस यहां पर positive comparative और शुपर लेटिव तो दोस्तों आपको इनको बनाना यहां पर आना चाहिए दोस्तों देखे आपको यहां पर जो एक sentence दिया होगा उसके अलगला पार्टों में जो भी आपको वहां पर error दिखेगी वह आपको यहां पर छाटने बड़ेगी दोस्तों यहां पर इस्माल लिखा आप देखने ध्यान पूरत दोस्तों दिखे जब भी आपका इस्माल आता है श्रुवात में तो वह गलत है आपक आपको यहां पर ध्यान देना है वह और आई हमेशा capital आते हैं तो यह आपका rule होता है तो दोस्तों आपको यहां पर क्या हो जागा गलत कहां पर है पार्ट नमबर A में है तो A में आपको यहां पर टिक कर देंगे आप दोस्तों देखे अगल आप देखते हैं आप देखते to help me दोस्तों देखिए आपर me गलत है यहाँ पर me clear that interview दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका to help him आएगा क्योंकि वो अपनी pray कर रहा है कि उसका interview clear हो जाए तो दोस्तों यहाँ पर उसका के लिए क्या आएगा यहाँ पर him आएगा इतना आपको ध्यान देना है तो him यहाँ पर आपका लग जाएगा तो यह आपका गलत है part number c में तो option number c वाल आपका सही हो जाएगा अब देखिए अगल आपका यहाँ पर क्या है किशोर wrote the story and compose the music दोस्तों यहाँ पर देखिए किशोर कहानिया लिखता है साथ ही साथ music compose करता है तो दोस्तों यहाँ पर as well as यहाँ आपका यहाँ पर आएगा end की जगह पर किशोर wrote the story as well as compose the music music को भी compose करता है तो यहाँ पर आपका error कहाँ पर है दोस्तों part number b में तो option number b आपका सही हो जाएगा तो दोस्तों यह हमारे common error वाले यहाँ पर question इस तरह क्या आते हैं तो आप इनको तयार करेंगे और इस तरह की question हो कि आप यहाँ पर अपनी notes बना लेंगे अब देखिए हम अगले question को देखते हैं दोस्तों other direction पर दोस्तों आपके आपर एक question क्या आता दोस्तों correct the spelled word जो आपको यह रहते हैं उनको आपको correct करना पड़ता है according to spelled rule जो आपके spelling के rule होते हैं according आपको इंको correct करना पड़ता है अब देखिए द्वेएन किया question दिहें पहला आपको दिया Rayuz Z-E-L-O-U-S Z-E-L-O-U-S मतलब दोस्तों आपका चेहने वाला जलने वाला तो यह आपका option number 11 पर सही है तो यह सही हो जागा आपको याद रखना है दोस्तों देखिए आपका Z के बाद E आता है यह आप याद रखिएगा देखिए आपकर E है दो हैं और एक आप common और याद रखिएगा कि A भी आपका आता है Z-E-A आता है E-O नहीं आता है अब आप देखते हैं आपकर के और एक ही जिगा पर E-A आपका आता है तो इस तरह आप यहाद दिन को रख शकते हैं अब देखिए अगल आपका आपकर क्या है वेक्यूम है दोस्तो देखिए वेक्यूम में आपके दो यू लगातार आते हैं तो दो यू आपके लगातार यहाँ पर आते हैं देखिए तो वेक्यूम आपका V-A-C-U-U-M आपका हो जागा option number B आला तो इस तरह आप यहाद रख सकते हैं अब देखिए अगला आपका यहाँ पर क्या है Secretary दोस्तो देखिए क्योंकि दोस्तो आपका E और A में ही confusion होता है ज्यादातर तो आपने यहाँ पर confirm कर लेंगे Secretary इस तरह आप यहाँ लगे option number C वाला आपका अब दोस्तों देखिए आपका अगला यहांपर क्या है अगला गॉस्तों आपका यहांपर है conservative होता है एक अथात पहले हमा में हम neural या तो किवल आप देखते हैं यहां पर आपका पियेच आई है और आखिर में आपका पियेच वाई आएगा तो यह आप याद रख लेंगे तो आपको इजलिया आपर बता पाएंगे कि हमारा फिलोसोफी होता है तो अप्शन नम्बर सी वाल आपका सही हो जाएगा तो दोस्ता वासतारुन करते हैं तो इस फेलिंग आपका ठीक नहीं हो पाएगी तो दोस्तों आपने हमारे महिद मननट प्वेस्चन देखें को हमारे इंग्लिष के महत्प्वन प्रच्छन थे और भी हम दोस्तों आपको लगातार अन्य क्वेश्चन के हमारी जो क्वेश्चन आते हैं हमारे साथ बने रहा दोस्तों अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों के थैंक्स